पानी निकलने को लेकर एक ही परिवार के दो पक्षों में वबाद हो गया मामला दिरे-दिरे मारपी तक पहुंच किया ताज़ा मामला नई करी थाना शेज़े के अंदर गर्ण देवरिय गाफ का है है जहां महिला जीता देवी पतेल के द्वारा पानीनिकलने के लिए गनाली की सपाई की जा रही थी इसरेज बीड पेल वजए पटेल ने अपने सातियों के साथ मारा के अधिक приготов तो क काफि चोटी आई है महिला के दवारा यह कितने लोग थे फिर क्या हुआ आपके साथ में सपोर्ट में को ना बचाने के लिए फिर मेरे बालक दो अंदर थे जब यहां ची ची आने लगे फोहर मसाने लगे तो निकले बाहर तो उसके मेरे हास्पेंट साहर को लपते थे अच्छे लाल-पते तो जब लपते तो मैं मैं आवाज किया मैरे जेठे हैं तो बच्छों को आवाज किया बच्छों आए तो उनको छड़ाने लगे उसको वाला काए तो एक छरही लेके मेरे को उसको सिर में मारने लगे तो मैं पकड़ लिया जब पकड़के उस छरही मचिक दिया वाहा तो फिर भीपिन पटे मारने लगे जी हादसा कहां का था कहां पर हुआ जहां रड़ाई जागड़ा हुआ जैसे कि आप देख सकते कर देख सकते हैं कि यह देरियन गाओं का मेटर है और यह कल पर्सों वसाथ हुई कर दो कर दो कर दो कर दो कि मेरा नाम है आप पिता जी का नाम रामकुमार पटेल पानी बन किये पहले पानी चड़ा कौन कौन थे यह लोग अच्छे लाओ थे विपिन थे और बीजय को पिर क्या नाम आपके पत्नी का घिता री पटेल फिर क्या हुआ आप लोग यहां मना करने लगे नहीं वजीना जीप्ती किये और लिपटा जीडिकिये और मैं थाने करता है यह और वहीं पत्रवाता है शब बाता है इसके लिए के लिए होटल वाला दिए गिरी करता है चाय नास्ता बाता है और वहीं सब चीज कर वाता है क्या नाम है अपना के मां गाज हो रहा है राज बताए कि जगड़ा जो हुआ तो किस माटर में हुआ कौन है दीवाल के तीरे गद्धा खोड़े रहे हैं तो किस वज़े से खोड़ रहे थे अब क्या जाने हम वजा उसका क्या है क्या नहीं क्या तो फिर क्या हुआ उसके बाद इसके बाद करें नहीं तो फिर लेडियों के बीज में भी जगड़ा हुआ है तो आप क्या कहना चाहते हैं इस बारे में जैसे रिपोर्ट होई और अपने आपस में मिल बांट के जो रहें लोग हम तो यहीं चाहते हैं जाहते हैं तो आपने भी रिपोर्ट आपके तरफ से भी हुई हर अब जहीं तो है अचे इंगом Dan इंग